Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. हम आज फिर से देखेंगे कि हम RObot क्लासेस को कैसे यूज करके उसमें और एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। Let's say हम लोग एक और क्लास बना लेते हैं या इसी क्लास में कमेंट करके ये जो हमने किया था इसको कहेंगे हम हैंडलिंग अलर्ट्स, जो हमने लास्ट ट्यूटोरियल में किया था। और आज हम करेंगे क्या, हम करेंगे फाइल अपलोड। तो मेरे पास एक upload.html है, जब भी मैं इसे क्लिक करूंगा तो ये मुझे अपलोड करने का ऑप्शन देगा और मैं यहाँ पर इसे अपलोड कर सकता हूँ। लेकिन आप अगर देखें तो यहाँ तक तो आपका वेब पेज है, पर जैसे आप इसे यहाँ क्लिक कर रहे हैं तब आपका वेब पेज ना होके एक सिस्टम का आपके डेस्कटॉप एप्लीकेशन खुलती है, डेस्कटॉप डायलॉग बॉक्स खुलता है। यहाँ पर आपके पास कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको हेल्प कर सके कि इससे आप एलिमेंट फेच करके Selenium को यूज करके आप फाइल अपलोड कर दीजिए। तो ऐसी सिचुएशंस में ये एक आइडियल सिचुएशन है RObot फ्रेमवर्क को यूज करने के लिए। तो RObot जो क्लास है आप इससे कैसे यूज कर पाएंगे इसको वो देखते हैं। फिर से हम लोग क्या करेंगे, RObot का एक ऑब्जेक्ट, उसके लिए हम ट्राई कैच में डालेंगे इसे, और उससे पहले मुझे पता होना चाहिए कि मेरी कौन सी फाइल है। मेरी यहाँ पर जो फाइल है test.txt है, मैं इसको स्ट्रिंग में देता हूँ और नाम देता हूँ स्ट्रिंग का टेक्स्ट। अब मुझे क्या करना है, एक स्ट्रिंग सिलेक्शन करना है, तो उसका मैं एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, स्ट्रिंग सिलेक्शन का एक ऑब्जेक्ट बना, और उसमें जो पास होगा वो वो स्ट्रिंग पास होगी, यानी कि टेक्स्ट पास होगा। जो मेरा फाइल नेम है वो पास हुआ। और अब मैं इसको इंपोर्ट कर लूंगा। उसके बाद जो है यहाँ पर हमने टेक्स्ट पास नहीं किया, इसे हमने पास कर दिया यहाँ पे। उसके बाद जो है एक क्लिपबोर्ड का ऑब्जेक्ट होगा जो आप पास करेंगे, तो एक क्लिपबोर्ड का ऑब्जेक्ट होगा जिसको हम यहाँ पर करेंगे initialize toolkit dot get default toolkit dot get system clipboard. इसको हम इनिशियलाइज करेंगे। ये भी JAVA डॉट ए डब्ल्यू टी से इनिशियलाइज होगा। इसके बाद इस ऑब्जेक्ट को कंटेंट सेट करेंगे जो हमारा स्ट्रिंग सिलेक्शन है। तो बेसिकली हमने यहाँ पर किया क्या है, हमने क्लिपबोर्ड के ऊपर ये फाइल कॉपी कर ली है। तो जब ये एग्जीक्यूट होगा तो आपके सिलेक्शन में जो आप अगर कंट्रोल we करेंगे या पेस्ट करेंगे तो ये आपका फाइल नेम आएगा। तो हमने बेसिकली यहाँ पर ये किया है, copying file name on clipboard. अब जब ये हो गया, अब मुझे इसको पेस्ट करना है। तो पेस्ट के लिए हम सिंपली कीज प्रेस करेंगे, जिसको हम क्या कहते हैं, यहां पर आएगा क्योंकि स्कोप चेंज हो गया। ट्राई कैच के बाद की प्रेस किया कि इवेंट डॉट वी के अंडरस्कोर, आप कैसे करते हैं कंट्रोल और साथ में क्या प्रेस करते हैं हम वी। यहां पर आप देखिएगा हमने प्रेस किया है कंट्रोल we को, ये दोनों अभी प्रेस ही हैं। अगर आप प्रेस कर रहे हैं कंट्रोल को, इसका मतलब ये नहीं है कि जब आप we press करेंगे तो ये अपने आप रिलीज हो जाएगा। रिलीज के लिए आपको अलग इवेंट करना पड़ेगा, आरबी डॉट की रिलीज। जब आप रिलीज करेंगे तो आप यहां पर वी दबाएंगे, ऐसे ही आप कंट्रोल को भी रिलीज करेंगे, वी की जगह control V and V control, तो ये आपका रिलीज हो गया। अब इसके बाद आपको एंटर भी प्रेस करना है, तो आपको हर चीज का ध्यान रखना है यहाँ पर। जैसे आप यहाँ देखिए, जब अपलोड डॉट एच टी एम एल खोल रहे हैं तो आपने यहाँ क्लिक करवाया होगा, ये Selenium से होगा। अब उसके बाद आपने पेस्ट किया, रिलीज किया और उसके बाद आप एंटर दबाएंगे ताकि टेस्ट डॉट टी एक्स जब पेस्ट हो गई तो एंटर दबाएंगे अगर यहाँ पर हम, तो ये अपलोड हो जाएगी। तो ये एक्शन आपको परफॉर्म करवाना है। तो इसके बाद आप क्या कहेंगे, R B dot key press, Key event dot enter. इसको सेमीकोलन लगाया तो ये आपका एक्शन परफॉर्म हो गए। तो यहाँ पर आपने क्या किया, initializing robot object, pasting file name from clipboard, pressing enter for uploading file. तो यहाँ पर आपने ये सब कुछ कर लिया, पर इससे पहले जो हमने करना था, जो क्लिक करना था, वो हमने नहीं किया ताकि अपलोड का ऑप्शन खुले। तो हम यहाँ पर वो करेंगे और यहाँ इसकी आईडी क्या होगी वो देख लेते हैं। फाइल टू अपलोड, यहाँ हमने फाइल टू अपलोड डाल दिया। तो हमने यहाँ क्या किया, यहाँ पर अपने क्रोम ड्राइवर को इनिशियलाइज किया। उससे पहले हमने उसकी प्रॉपर्टी सेट की ताकि हम बता सकें कि क्रोम ड्राइवर डॉट ई कहाँ प्रेजेंट है। उसके बाद हमने कहा कि एक एलिमेंट पे जाके उसे क्लिक करो, और उसके बाद हमने कहा कि इस फाइल नेम को कॉपी करके RObot क्लास से आप पेस्ट करके एंटर दबाएँ और वो फाइल अपलोड हो जाएगी। इसको हम एग्जीक्यूट करेंगे और देखते हैं कि क्या वो एक्शन परफॉर्म हो रहे हैं। हमने यहाँ पर फाइल नेम गलत ले रखा है, तो हम यहाँ पर इसको टेस्टिंग की जगह upload dot H T M L करना है हमने और फिर एग्जीक्यूट करना है। तो यहाँ पर ब्राउजर खुलेगा और upload dot H T M L पे जाएगा। तो इसने डायलॉग बॉक्स खोल दिया। तो डायलॉग बॉक्स खुलने के बाद यहाँ पर उसने अपलोड कर दिया। इसको दोबारा देखते हैं। Right click, run as Java application.
तो यहाँ पर ये पेस्ट करेगा फाइल नेम को। पहले जल्दी में एग्जीक्यूट हो गया था तो दिखा नहीं, और उसने पेस्ट करके अपलोड कर दिया। हम एक स्लीप लगा देते हैं ताकि इसको देख पाए अच्छे से। तो हमने ये स्लीप लगाया यहाँ पे, और उसके बाद एंटर के बाद पहले भी एक स्लीप लगा देते हैं ताकि हम नोटिस कर पाए कि कैसे फाइल अपलोड हो रही है। तो ये अपलोड पे क्लिक हुआ, वेट करने के बाद ये पेस्ट करेगा। अब 10 सेकंड के वेट के बाद ये एंटर प्रेस करेगा। अब ये एंटर प्रेस हुआ तो आपने देखा कि ये फाइल अपलोड हो गई है यहाँ पे। लेकिन अगर सेम काम हमने बिना फोकस के किया, let's say मैं यहाँ पर इसको क्लिक करवा रहा हूँ, यहाँ फाइल अपलोड हो गई है, लेकिन let's say मैं यहाँ चला जाता हूँ एक्लिप्स पे, तो क्योंकि उसने क्लिपबोर्ड से पेस्ट करना है, उसको ये मतलब नहीं है कि आपका कर्सर कहाँ पर है, तो इसने यहाँ पर पेस्ट कर दिया कंसोल में ही, तो उसको मतलब नहीं है। ऐसी वो एंटर प्रेस कर रहा है वो भी यहीं पर ही करेगा। तो देखिए एंटर प्रेस हुआ दोबारा, वो सिंपली देख रहा है कि आपका फोकस कहाँ पर है और आपने इसको कहाँ प्रेस करना है। तो ऐसे हम RObot को यूज कर सकते हैं। और आप देखेंगे कि इसके ऑब्जेक्ट के अंदर आप कई सारे एक्शन परफॉर्म करा सकते हैं। माउस एक्शन सारे हैं, वेट करने के लिए, कैप्चर करने के लिए, स्क्रीन डिले डालने के लिए। लेकिन इसमें अगेन आप एडवांटेज जो एक्शन, एक्शन क्लास से बड़ा एडवांटेज ये है कि आप इससे डेस्कटॉप बेस्ड एप्लीकेशंस भी हैंडल कर सकते हैं। बट इसका डिसएडवांटेज ये है कि आप इससे सिर्फ वही एक्शन परफॉर्म कराएंगे जहां पर उसका कर्सर होगा। तो जहां पर आपको लगे कि ये आपके लिए सूटेबल है तभी यूज करें, वरना आप सिंपली कीबोर्ड एक्शन या माउस एक्शन जैसे परफॉर्म करा रहे हैं वैसे ही परफॉर्म करें, अनटिल अनलेस कोई डेस्कटॉप बेस्ड एप्लीकेशंस पिक्चर में नहीं आ रही है। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.